हेलो एवरीवन, बेटा आज हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वाड्रिलेटरल्स। इसका बेसिक बेटा मैं बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को बता चुका हूँ, तो जिन बच्चों ने बेसिक्स नहीं पढ़ा है बेटा पहले वो उसका बेसिक्स देखें, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अब देखिए बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चंस। तो देखिए बेटा <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप लोग देखेंगे तो कह रहे हैं कि the angles of a quadrilaterals are in the ratio three ratio five ratio nine ratio thirteen, find all the angles of quadrilateral. तो देखिए बेटा अगर एंगल्स दे रखे हैं three ratio five ratio nine ratio thirteen, तो बेटा मैंने मान लिया उसको three x, five x, nine x और थर्टीन एक्स। ये मैंने क्वाड्रिलेटरल्स के बेटा एंगल्स मान लिए। क्लियर? अगर आपने एंगल्स ये मान लिए बेटा तो आपको ये पता है कि क्वाड्रिलेटरल्स के चारों एंगल्स का सम कितना होता है बेटा, थ्री सिक्सटी होता है। जैसे ट्रायंगल्स के तीनों एंगल्स का सम वन एट्टी होता है तो क्वाड्रिलेटरल्स का कितना होता है बेटा, थ्री सिक्सटी। इसके लिए बेटा देखो आपको अगर रिजल्ट याद हो N minus two into one eighty, ये एन साइडेड पॉलीगन के बेटा सारे एंगल इंटीरियर एंगल्स का सम होता है। अगर थ्री साइड, अगर वो ट्रायंगल होता है तो थ्री माइनस टू वन होता है, one into one eighty one eighty हो जाता है बेटा। ठीक है, अगर क्वाड्रिलेटरल हो गया तो फोर साइड हो गई तो एन की वैल्यू फोर हो गई, four minus two two, two into one eighty three sixty. बात समझ में आ गई? तो ये आपको अगर फाइव साइडेड होता है बेटा, मान लीजिए पेंटागन दे रखा होता आपको, तो अब फाइव माइनस टू थ्री होता है, three into one eighty five four zero. बात समझ में आ गया? तो चलिए, तो इन चारों एंगल्स का सम कितना हो गया बेटा, थ्री सिक्सटी हो गया। तो thirty x equal to three sixty, x की वैल्यू ट्वेल्व आ गई, यानी कि ट्वेल्व बेटा देखिए यहाँ एक्स की वैल्यू पुट कर दूंगा मैं, तो यहाँ वैल्यू पुट करने के बाद आपके पास चारों एंगल्स आ गए। बात समझ आ गई? ठीक है, नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस बात को समझिए। सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है बेटा, A B C D is a parallelogram. तो इस बात को समझिए, पैरेललोग्राम जो दे रखा है बेटा, तो इसका मतलब क्या होता है कि अपोजिट साइड्स कैसी होती है बेटा, पैरेलल होती है। ठीक है, अपोजिट साइड्स कैसी होती है बेटा, पैरेलल होती है। ठीक है, चलिए, पैरेलल भी होती है, इक्वल भी होती है, सब बातें आपको ये इसके डेफिनेशन में आ जाती है बेटा कि पैरेलल होती है अपोजिट साइड्स तो। ठीक है, प्रॉपर्टीज क्या कहती हैं कि भाई ये साइड्स कैसी होती है, इक्वल भी होती हैं, अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं पैरेललोग्राम में। ठीक है, अच्छा ये पैरेललोग्राम ऐसा दे रखा है बेटा कि जिसके डायगोनल कैसे हैं, इक्वल हैं, डायगोनल कैसे हैं, इक्वल हैं, A C equal to B D. Clear? अब देखिए, अगर आप लोगों ने ढंग से प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, इसके बेसिक्स पढ़ा था बेटा, मैंने आपको बताया था डायगोनल इक्वल, जिस क्वाड्रिलेटरल में डायगोनल्स इक्वल होते हैं वो या तो बेटा रेक्टेंगल होता है या स्क्वायर होता है। ठीक है, दो बातों में एक बात, यानी कि आप रेक्टेंगल तो उसको बोल ही सकते हैं, अगर पैरेललोग्राम है बेटा वो, अगर कोई पैरेललोग्राम हो जाए, यानी कि मैं ये बात बोल सकता हूँ बेटा कि अगर कोई पैरेललोग्राम है जिसके डायगोनल इक्वल हो जाते हैं बेटा, तो वो क्या होता है, वो रेक्टेंगल तो बने ही बनेगा। ठीक है, तो देखिए अभी इसमें पैरेललोग्राम दे रखा है, डायगोनल इक्वल दे रखे हैं, तो कह रहे हैं रेक्टेंगल होगा, प्रूव करके दिखाइए, तो मैं प्रूव करके दिखाता हूँ, समझिए।
तो रेक्टेंगल में खास बात क्या होती है बेटा, तो एंगल जो होते हैं वो 90 के होते हैं। बात समझ आ गई? ये एंगल्स जो होंगे बेटा वो 90 के होंगे। अगर मैं एक एंगल को 90 प्रूव कर दूं तो बात बन जाएगी, ठीक है। तो देखिए बेटा ए बी सी डी जो है रेक्टेंगल प्रूव करना है। तो यहाँ से देखिए बेटा, अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी में आ जाऊँ, ए बी सी नजर आ गई होगी आपको, ए बी सी, ठीक है, और डी सी बी ट्रायंगल में आ जाऊँ, डी सी बी, यानी कि मैंने बी सी बेस के ऊपर बेटा दो ट्रायंगल ले ली, एक तो ये ट्रायंगल बन रही है इस साइड और एक ये ट्रायंगल बन रही है, दो ट्रायंगल ले ली। अगर मैं दोनों ट्रायंगल्स में ढंग से देखूँ बेटा तो देखिए A B equal to D C हो गया, opposite sides of parallelograms are equal, ठीक है। बी सी दोनों में क्या हो गया बेटा, कॉमन हो गया, क्लियर। और अगर ध्यान से देखेंगे बेटा ए सी और बी डी तो इक्वल दे ही रखा आपको डायगोनल, ठीक है ना, इक्वल दे रखे बेटा आपको। तो इसका मतलब दोनों ट्रायंगल एस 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 से क्या हो गया बेटा, कॉन्ग्रुएंट हो गई। और कॉन्ग्रुएंट अगर एस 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 से हो गई तो बेटा angle one equal to angle two, C P C T. लेकिन दे-, ध्यान देने वाली बात यह है बेटा, देखो ये दोनों साइड्स पैरेलल हैं, तो बेटा को इंटीरियर एंगल्स का सम कितना हो जाएगा, 180। तो देखिए angle one plus angle two equal to one eighty, clear. तो अगर ये 180 हो गया तो देखिए, देखिए बेटा, तो angle one plus two equal to one eighty, तो टू और वन तो इक्वल है, तो बेटा one plus one equal to one eighty, तो एंगल वन कितने का आ गया, 90। और ध्यान देने वाली बात ये होगी, अगर किसी पैरेललोग्राम के अंदर एक एंगल अगर 90 का प्रूव कर दें हम लोग, तो बेटा वो क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल बन जाएगा। कैसे, इस बात को समझिए। बच्चा कहेगा सर चारों एंगल 90 का होने चाहिए, इसमें तो एक एंगल दिखाया है 90 का। तो देखिए बेटा, आपने मान लीजिए ये एंगल 90 का दिखा दिया और ये पैरेललोग्राम है बेटा, ठीक है। तो आपको पता है बेटा पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, तो ये 90 तो ये भी 90 हो गया। अच्छा बेटा, अच्छा आपको को इंटीरियर एंगल्स का सम 180 होता है, तो ये 90 तो बेटा ये भी 90 आ जाएगा, तभी तो 180 बनेगा। ये 90 तो ये भी 90, तो देखो बेटा एक एंगल 90 के आते ही सारे एंगल 90 के आ गए, क्लियर। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखिए बेटा, कह रहे A B C D is parallelogram, parallelogram दे रखा आपको, ठीक है, such that diagonal bisect each other at 90 degree. इसका मतलब जो डायगोनल है बेटा वो एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं कहाँ पे, 90 डिग्री पे, यानी कि जो एंगल बन रहा है बेटा वो इनके बीच में 90 बन रहा है, और बाइसेक्ट कर रहे हैं इसका मतलब ये साइड और ये साइड इक्वल, ये और ये इक्वल, ठीक है। डायगोनल जब बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर एट 90 डिग्री तो मतलब बेटा वो रोम्बस बनता है, इस बात को ध्यान रखना। तो देखिए बेटा ये तो गिवन है, टू प्रूव क्या करना है, A B C D is a rhombus, ये प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। यहाँ मैं आपको अच्छे तरीके से प्रूव करता हूँ, आप घर बैठ के आराम से इसको प्रूव करके देखना है, ठीक है। फिर आपको रिजल्ट्स भी बेटा याद रखने हैं। तो देखिए बेटा अगर मैं प्रूफ देखूँ बेटा ट्रायंगल ए ओ डी में आ जाऊँ, ए ओ डी, क्लियर, और दूसरा देखना बेटा सी ओ डी में आ जाइए बेटा, सी ओ डी इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में आ गए बेटा, ध्यान से देखना इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखेंगे बेटा तो O A equal to O C, क्योंकि बाइसेक्ट कर रहा है बेटा, देखो गिवन है, गिवन है तो मतलब O A equal to O C given है, ठीक है। Angle one equal to angle two, क्योंकि बेटा देखो ईच 90 हो गया, कह रहे हैं diagonal bisect each other at 90 degree, इसका मतलब 90 दे रखे हैं बेटा आपको, ठीक है। और ओ डी देखो बेटा दोनों में क्या है, कॉमन, तो अगर मैं ध्यान से देखूँ तो साइड एंगल साइड से बोथ ट्रायंगल्स are congruent हो गई। साइड एंगल साइड बेटा साइड एंगल साइड से बोथ ट्रायंगल्स are congruent हो गई बेटा। अगर ये बोथ ट्रायंगल्स are congruent हो गई तो बेटा देखो A D equal to C D, A D equal to C D हो गया बेटा। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? इसका मतलब ये साइड और ये साइड क्या हो गया, आपने प्रूव कर दी इक्वल, ठीक है। इसी तरीके से बेटा देखो अब आपको बाकी प्रूव करने की जरूरत नहीं है। अगर आप इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में आएंगे तो बेटा फिर दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। फिर आप कह देंगे A D equal to A B. मान लीजिए आपने थोड़ी देर के लिए ए डी को मान लिया ए, ठीक है, तो बेटा ये भी ए हो गया, अभी आपने प्रूव किया है। अब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल लूंगा बेटा तो मैं ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, तो फिर A D equal to A B आ जाएगा, तो ये तो ए है तो बेटा ये भी ए आ जाएगा। अच्छा मैं ये दोनों ट्रायंगल लूँ बेटा मैं तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट दिखा देंगे मैं एस ए एस से, तो ये साइड और ये साइड इक्वल आ जाएंगे बेटा। फिर ये ए तो ये भी ए सी पी सी टी से बेटा, ठीक है। तो देख बेटा ये ए तो ये भी ए आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, चारों साइड इक्वल हो गई। और किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अगर चारों साइड इक्वल हो जाते हैं बेटा वो क्या बन जाता है, रोम्बस। तो देखिए बेटा इससे क्या हो जाएगा बेटा, चारों साइड इक्वल हो गई तो आपको क्या बन गया, ये रोम्बस बन गया। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या दे रखा है, कह रहा है ए बी सी डी एक स्क्वायर है, A B C D is a square. कह रहा है उसके डायगोनल जो है बेटा, अब प्रूव क्या करना है, प्रूव क्या करना है कि डायगोनल जो है बेटा वो इक्वल होंगे प्लस वो बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को। यानी डायगोनल आपको प्रूव करके दिखाना है A C equal to B D, साथ में आपको प्रूव करके दिखाना है वो बाइसेक्ट करेंगे कि O A equal to O C और O B equal to O D, ये आपको प्रूव करके दिखाना है एट 90 डिग्री, यानी कि एंगल जो इनके बीच में बनेगा बेटा वो 90 डिग्री पे आपको प्रूव करके दिखाना है। ये सब बातें आपको प्रूव करके दिखानी है किसमें, स्क्वायर में। तो देखिए बेटा, अब देखिए अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी और डी सी बी में आ जाऊं, A B C, A B C नजर आई आपको, ठीक है, और डी सी बी देखो बेटा कहाँ पे है, डी सी बी यानी कि बी सी बेस के ऊपर है, मैंने दो ट्रायंगल ले ली बेटा, आपको नजर आ गई होंगी दो ट्रायंगल, ठीक है। अगर मैं इनको ढंग से देखूँ बेटा तो देखो क्या मैं नहीं कह सकता ए बी इक्वल टू बेटा डी सी है, देखो साइड्स ऑफ स्क्वायर सारी इक्वल होती है बेटा, तो ये साइड और ये साइड इक्वल हो गई, ये दोनों देखो बेटा दोनों में क्या हो गई, कॉमन हो गई, ठीक है। और बेटा देखो स्क्वायर है तो आपको पता है बेटा एंगल कितने के बनते हैं, 90 के बनते हैं, तो ये एंगल 90 का और ये एंगल पूरा 90 का बेटा, ठीक है। तो ये एंगल डी सी बी और ए बी सी दोनों एंगल इक्वल हो गए बेटा 90 90, तो ईच 90 हो गया। तो ध्यान से देखो तो बेटा साइड एंगल साइड से बोथ ट्रायंगल्स are congruent, ये कॉन्ग्रुएंट कर दिया मैंने, ठीक है, यहाँ तक आप आ गए होंगे। अगर आपने कॉन्ग्रुएंट कर दिया बेटा तो सी पी सी टी से मैं कह सकता हूँ A C equal to B D, C P C T, तो डायगोनल तो इक्वल हो गई, तो आपको ये पार्ट तो प्रूव हो गया, ठीक है, A C equal to B D, clear. ये वाली बात आपने प्रूव करके दिखा दी। अगर आपको अब ये दिखाना है A O equal to O C, A O equal to O C इसका मतलब छोटे छोटे ट्रायंगल्स को आपको कॉन्ग्रुएंट करके दिखाना है। तो देखिए बेटा तो मैं अगर ट्रायंगल ए ओ बी में आ जाऊँ और सी ओ डी सी ओ डी और ए ओ बी ये आ गए बेटा अपोजिट साइड्स ले ली बेटा ट्रायंगल्स ले ली बेटा, ठीक है। तो देखो, अब आप ध्यान से देखिएगा बेटा एंगल वन जो है बेटा एंगल वन जो है बेटा, वो एंगल टू के इक्वल हो गया। क्यों? वर्टिकल अपोजिट एंगल और angle three equal to angle four हो गया बेटा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स ठीक है। और बेटा देखो, ये साइड और ये साइड इक्वल हो गई बेटा साइड्स ऑफ़ स्क्वायर तो तो आप ध्यान से देखेंगे बेटा एंगल एंगल साइड प्रॉपर्टी से बोथ ट्रायंगल्स are congruent congruent हो गई तो बेटा देखो this equal to this CPCT this equal to this CPCT तो देखिए बेटा, ये सब बातें तो हमने यहाँ पे की है। तो देखिए आपने ये सब कर दिया अल्टरनेट इंटीरियर एंगल दोनों को क्या कर दिया बेटा आपने कॉन्ग्रुएंट कर दिया एंगल एंगल साइड से, ठीक है। तो ये बेटा सीपीसीटी से हो गया। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत ही नहीं आई होगी आपको, ठीक है। यानी कि आपने क्या क्या पार्ट प्रूव करके दिखा दिया बेटा, ये प्रूव करके दिखा दिया डायगोनल इक्वल दिखा दिए, और वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को बेटा, ये पार्ट प्रूव करके दिखा दिया। अब आपको प्रूव करके दिखाना है बेटा, वो 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करेंगे, ये दिखाना है बेटा, ये एंगल और ये एंगल ये सारे 90 के होंगे, ये प्रूव करके दिखाना है। तो मैं एक एंगल को 90 प्रूव कर दूँ बेटा, अपने आप हो जाएँगे सारी बातें, क्लियर। तो चलिए अब देखिए बेटा, तो हम लोगों ने क्या लिया बेटा, ट्रायंगल ए ओ बी और सी ओ बी। ए ओ बी में आ जाओ बेटा, देखो ए ओ बी, ए ओ बी और सी ओ बी, ठीक है, इस ट्रायंगल में आ गया बेटा। अगर मैंने अभी आपको बताया बेटा, ये साइड और ये साइड इक्वल, अभी प्रूव किया बेटा आप लोगों ने, ठीक है, ये साइड और ये साइड इक्वल बेटा, sides of parallel sorry square, और ये दोनों में क्या हो गया बेटा, कॉमन। तो साइड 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 से बोथ ट्रायंगल्स are congruent, तो angle one equal to angle three, C P C T, लेकिन दोनों का सम तो वन एट्टी आएगा, लीनियर पेयर है ना, तो बेटा दोनों इक्वल भी हैं तो नाइन्टी नाइन्टी हो गए कि नहीं हो गए, बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर। तो यहाँ तक देखिए बेटा, इनका सम बेटा देखो नाइन्टी वन एट्टी हो जाएगा, दोनों इक्वल हैं तो नाइन्टी नाइन्टी आ गए। और बेटा इतना प्रूव करते क्या बन गया बेटा, ये जो अपने को पार्ट प्रूव करने थे वो सारी बातें प्रूव हो गई, क्लियर। यानी कि अब मैं अगर आपसे ये कहूँ कि अगर आपको कोई स्क्वायर दे दे बेटा तो आपको प्रॉपर्टीज याद होनी चाहिए। एक तो चारों साइड इक्वल होंगी, ये तो आपको पता ही है, एंगल नाइन्टी के होते हैं ये पता है। दूसरी बात, इनकी डायगोनल्स इक्वल होते हैं, वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को और 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करेंगे, क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बेटा, देखिए बेटा अब फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, कह रहा है ए बी सी डी कोई क्वाड्रिलेटरल है, क्या है, क्वाड्रिलेटरल है। अब आपको कुछ नहीं दे रखा इसके बारे में, इसके अंदर और क्या क्या बातें दे रखी है, कह रहा है कि डायगोनल्स जो है बेटा वो इक्वल है, यानी कि diagonal A C equal to B D है, ठीक है। और क्या दे रखा है बेटा, कह रहे हैं डायगोनल्स जो है वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि A O equal to O C, O B equal to O D और 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, यानी बीच वाले एंगल कितने के हैं, 90 डिग्री के। कह रहा है अगर ये प्रॉपर्टीज है ना किसी क्वाड्रिलेटरल के अंदर, तो उस क्वाड्रिलेटरल को मैं स्क्वायर बोल सकता हूँ, ये बात प्रूव करके दिखाइए।
क्वेश्चन समझ में आ गया? करेक्ट क्वाड्रिलेटरल है जिसकी क्या क्या प्रॉपर्टी है बेटा, डायगोनल्स इक्वल हैं, साथ में वो बाइसेक्ट करते हैं डायगोनल, कहाँ पे, 90 डिग्री पे। तो कह रहा है वो डायगोनल, वो जो क्वाड्रिलेटरल है ना, अब उसको हम स्क्वायर बोल देंगे, प्रूव करके दिखाओ। तो देखिए बेटा स्टार्ट करते हैं इसको। तो मैं इसमें देखो बेटा <clears throat> क्या क्या करूँगा वो बात समझिए, आपको स्क्वायर प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। तो स्क्वायर की प्रॉपर्टी दिमाग में रखो कि भैया अगर मैं चारों साइड्स प्रूव 90 डिग्री, सॉरी, चारों साइड्स इक्वल दिखा दूँ और 90 डिग्री दिखा दूँ बेटा, तो बात बन जाएगी, ठीक है। एंगल 90 का दिखा दूँ तो देखिए बेटा, पहले मैं जा रहा हूँ बेटा ट्रायंगल ए ओ बी में, ए ओ बी, ठीक है, और C O D, C O D, clear. ये बात इस ट्रायंगल में आ गई बेटा। तो ध्यान से देखिएगा बेटा, तो अगर इस ट्रायंगल में आ गया बेटा मैं, तो ये और ये इक्वल दे रखे बेटा, ठीक है। और ध्यान से देखिए बेटा 90 90 इक्वल हो गया, अपोजिट एंगल्स हो गए ना, ठीक है, वर्टिकल अपोजिट एंगल हो गए, और वैसे भी गिवन है बेटा। तो बेटा देखिए साइड एंगल साइड से बोथ ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, तो बेटा एस ए एस से बोथ ट्रायंगल्स आर क्या हो गए बेटा, कॉन्ग्रुएंट हो गए, ये ट्रायंगल हो गया, ठीक है। अगर ऐसा हुआ बेटा तो बेटा देखिए ध्यान से देखिएगा, आप क्या क्या बातें बोल सकते हैं। तो देखो C D equal to A B बोल सकते हैं, अरे सी पी सी टी मैंने प्रूव नहीं किया बेटा, मैंने ये बता दिया आपको, ठीक है ना, ये बात कैसे हुआ आपको ये प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ कि साइड एंगल साइड से प्रूव हो गए, इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में आएंगे आप सबसे पहले, तो ये और ये इक्वल हो गए, ये और ये इक्वल गिवन है बेटा, और ये एंगल और ये एंगल 90 हो गए बेटा, ठीक है। तो साइड एंगल साइड से both triangles are congruent, congruent होने के बाद देखो C D equal to A B आ गया बेटा, ठीक है। और बेटा देखो angle 1 equal to angle 2, सब सी पी सी टी से चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान से देखो बेटा 1 और 2 तो, तो कैसे हैं बेटा, देखो ध्यान से देखिए बेटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, और किसी ट्रायंगल में अगर अल्ट-, अगर बेटा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल हो जाते हैं, अगर प्रॉपर्टी है बेटा क्या, अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल हो जाएं तो बेटा साइड्स कैसी होंगी बेटा, वो पैरेलल, तो बेटा अल्टरनेट, तो ए बी किसके पैरेलल हो गए बेटा, सी डी के, ठीक है, ए बी किसके पैरेलल हो गई, सी डी के। और आपको एक बात पता होगी बेटा, क्या मैं ये छोटी सी बात इधर करवा रहा हूँ बेटा, इस बात को समझना, ठीक है। क्वेश्चन की अलग से है ये, अगर कोई क्वाड्रिलेटरल, कोई पैरेललोग्राम बेटा, क्वाड्रिलेटरल मान लीजिए अभी इसको क्वाड्रिलेटरल फिलहाल, अगर अपोजिट साइड्स कोई भी दो एक पेयर को अपोजिट साइड्स का अगर ये इक्वल हो जाए और पैरेलल हो जाए, इक्वल और पैरेलल, देखो मैंने कर तो दिया इक्वल और इक्वल भी दिखा दिया और पैरेलल भी दिखा दी, अगर इक्वल और पैरेलल हो जाए ना बेटा तो वो पैरेललोग्राम बनता है, प्रूव करके दिखाओ। तो मान लीजिए मैंने इस डायगोनल को ज्वाइन करा दिया बेटा, ठीक है। अब ये साइड दोनों इक्वल हैं और क्या है, पैरेलल हैं, तो ध्यान से देखिए ये एंगल 1 तो ये एंगल 2, तो बेटा दोनों इक्वल आ जाएंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, क्योंकि साइड्स पैरेलल दे रखी है। और बेटा देखो एक प्रॉपर्टी होगी दोनों इक्वल हो गई, और देखो बेटा ए सी दोनों में क्या हो गया कॉमन, तो साइड एंगल साइड से both triangles are congruent, congruent हो गई बेटा। तो अब आप ये देखेंगे बेटा ये इक्वल टू ये सीपीसीटी से, और बेटा देखो ध्यान से देखिए ये एंगल और ये एंगल बेटा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये भी हो जाएंगे बेटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल भी हो जाएंगे, सीपीसीटी से तो इक्वल हो गए बेटा, लेकिन अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है तो बेटा ये साइड पैरेलल हो जाएंगी, ठीक है। तो बेटा देखो ये साइड इसके पैरेलल, ये साइड इसके पैरेलल, तो पैरेललोग्राम बन गया कि नहीं बन गया, बात समझ में आ गई, ठीक है। तो इस बात को मैंने यहाँ पे लिख दिया बेटा, if opposite sides of a quadrilateral are equal and parallel then it is a parallelogram. तो बेटा एक पैरेललोग्राम हो गया, क्लियर। चलिए A B C D is a parallelogram. तो आपने इसको अभी तक पैरेललोग्राम प्रूव करके दिखा दिया, ठीक है। तो देखिए बेटा आपने ए बी सी डी को अभी तक क्या प्रूव करके दिखा दिया, पैरेललोग्राम प्रूव करके दिखा दिया। आपको प्रूव करके ये दिखाना है कि ये स्क्वायर होगा, ठीक है। पैरेललोग्राम तक तो आ चुका। अब देखिए अगर मैं ट्रायंगल ए ओ डी और सी ओ डी में आ जाऊँ, ए ओ डी और सी ओ डी, ए ओ डी और सी ओ डी, इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में आ गया, क्लियर। अगर पैरेललोग्राम आपने दिखा दिया बेटा, अगर मैं ये दिखा दूँ ये साइड और ये साइड, यानी पैरेललोग्राम हो गया तो अपोजिट साइड इक्वल हो गई बेटा। अगर मैं ये और ये इक्वल दिखा दूँ तो इसका मतलब चारों साइड इक्वल हो जाएँगी, तो रोम्बस बन जाएगा, ठीक है। तो पहले चलो अब मैं, मेरे दिमाग में ये है कि मैं इस साइड और इस साइड को इक्वल दिखा दूँ, यानी चारों साइड्स पहले इक्वल दिखा दूँ। तो देखिए बेटा इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में अगर मैं आ गया तो देखिए बेटा ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री था ही, ये दोनों में क्या हो गया बेटा, कॉमन हो गया। और ये बेटा देखो बाइसेक्ट कर रहा है, आपको गिवन है, ये साइड और ये साइड आपको गिवन है बेटा, ठीक है। तो O, O A equal to O C तो है ही बेटा गिवन, और ये दोनों में कॉमन, और ये 90 90 हो गए। तो साइड एंगल साइड से बोथ ट्रायंगल्स are congruent, congruent तो बेटा देखो सी पी सी टी से ये और ये इक्वल हो गए, ठीक है, क्लियर। तो देखिए आपने साइड एंगल साइड से क्या कर दिया, इक्वल दिखा दिया, और सी पी सी टी से डी इक्वल टू this से, इसका मतलब चारों साइड्स क्या हो गई बेटा, इक्वल हो गई, ठीक है। और चारों साइड्स इक्वल हो जाती है बेटा तो रोम्बस बन गया। अब मेरे दिमाग में सिर्फ एक बात है कि अगर मैं किसी एक एंगल को 90 दिखा दूँ, या एंगल ए को या बी को या सी को या डी को, तो बेटा रोम्बस प्लस एक एंगल 90 का मतलब बनता है बेटा वो स्क्वायर बन गया, ठीक है। तो मेरे दिमाग में ये बात है बेटा एक एंगल को 90 दिखा दो आप कैसे भी करके, ठीक है। तो चलिए उसका काम करते बेटा। तो देखिए अगर मैं ट्रायंगल ए डी सी में आ जाऊँ और B D, B C D में आ जाऊँ, ए डी सी और B D, B C D, A D C, ठीक है, और बी सी डी, यानी कि मैंने इस बेस के ऊपर देखा बेटा, डी सी बेस के ऊपर देखो ये ट्रायंगल बन रही है और इधर ये ट्रायंगल बन रही है, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा बेटा, देखो दोनों आपने दिखा दिया कि चारों साइड इक्वल है, तो इसका मतलब ये साइड और ये साइड इक्वल हो गई, ठीक है। ये दोनों में क्या हो गई बेटा, कॉमन हो गई, और आपको पता है बेटा डायगोनल आपको इक्वल दे रखे हैं, तो A C equal to B D दे रखे हैं, तो एस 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 से both triangles are congruent, congruent हो गए तो बेटा देखो ये एंगल प्लस इक्वल टू ये एंगल हो गया बेटा, ध्यान से देखिए बेटा, बोलो बात समझ में आई नहीं, दोनों क्या हो गए बेटा इक्वल हो गए एंगल, ठीक है। और बेटा देखो ये पैरेललोग्राम तो है ही, आपने प्रूव किया था, तो इसका मतलब इसका सम और इसका सम 180 आएगा, तो एक एंगल अगर 90, इसका मतलब दोनों का सम 90 है और दोनों एंगल इक्वल हैं, दोनों का सम 180 है और दोनों एंगल इक्वल हैं, तो बेटा एक एंगल कितने का आएगा, 90 का आएगा। और यही बात आपको प्रूव करनी थी बेटा, ठीक है। तो एक एंगल 90 का दिखा दिया, रोम्बस प्लस एक एंगल 90 का हो गया, तो बेटा क्या बन गया, वो स्क्वायर बन गया। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर, ठीक है। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, अब देखिए बेटा सिक्स क्वेश्चन देखिए, कह रहे ए बी सी डी जो है ना वो पैरेललोग्राम बेटा इस तरीके से है कि डायगोनल ए सी जो है ना बेटा इस एंगल को बाइसेक्ट करता है, एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, तो अगर प्रूव करके दिखाइए ये सी को भी बाइसेक्ट करेगा, पहला काम तो यही है, तो मैं यही प्रूव करके दिखाता हूँ। देखो बेटा अगर ये पैरेललोग्राम है बेटा और इसको बाइसेक्ट करता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा ये angle one equal to angle two होगा कि नहीं होगा, ठीक है। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल पैरेललोग्राम है तो बेटा देखो ये साइड और ये साइड पैरेलल है, ठीक है, तो angle one equal to angle two और angle three equal to angle four, alternate interior angle. लेकिन वन और थ्री तो बेटा देखो इक्वल है, ठीक है, दे रखा है ना बाइसेक्ट करता है, तो बेटा टू और फोर भी इक्वल हो गए, ठीक है, और यही तो आपको प्रूव करना था कि दोनों इक्वल आएँगे, ठीक है, पहला पार्ट प्रूव हो गया। दूसरी बात देखिए बेटा, कह रहे हैं A B C D is a rhombus, rhombus prove करके दिखाना है, यानी कि अगर पैरेललोग्राम है बेटा तो मैं इसकी दो साइड्स को अगर opposite sides, side adjacent sides को अगर इक्वल दिखा दूँ तो बात बन जाएगी, ठीक है। तो देखिए बेटा, तो अगर देखिए ट्रायंगल ए डी सी में आ जाइए, इस ट्रायंगल में आ जाइए ए डी सी में, ए डी सी वन और फोर इक्वल है बेटा, अरे वन इक्वल टू टू है बेटा, ठीक है ना, और टू इक्वल टू फोर है तो वन और फोर इक्वल हो गए। चलिए अगर ये दोनों एंगल इक्वल हैं बेटा, और आपको पता है किसी ट्रायंगल में अगर दो एंगल इक्वल होते हैं उनके अपोजिट साइड्स कैसी होती है इक्वल, तो इसके अपोजिट देखो बेटा ये है, इसके अपोजिट ये है, तो दोनों साइड्स कैसी होगी इक्वल, तो एट डी इक्वल टू क्या होगा बेटा डी सी। बात समझ आ गई। और बेटा पैरेललोग्राम दे रखा था और एडजेसेंट साइड्स आपने इक्वल करके दिखा दी, तो बेटा क्या बन गया ये रोम्बस बन गया। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर। तो बेटा इन क्वेश्चंस को अच्छे से देखना, ठीक है, इसके दूसरे वीडियोज आपको जल्दी मिल जाएगा, ठीक है बेटा, thank you.